कोरोना पॉजिटिव मरीजों से GST वसूलने के विरोध में पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट जगमोहन भट्टी ने केंद्र सरकार, पंजाब सरकार, हरियाणा सरकार और चंडीगढ़ प्रशासन को नोटिस जारी कर दिया है। इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट जगमोहन भट्टी से।
कोरोना पॉजिटिव मरीजों से लिए जा रहे GST को लेकर पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट जगमोहन भट्टी ने हरियाणा, पंजाब, केंद्र सरकार और चंडीगढ़ प्रशासन को नोटिस जारी किया है। इस समय मेरे साथ हैं जगमोहन भट्टी, इनसे जानते हैं कि उन्होंने नोटिस में क्या मांग की है।
देखिए, कोविड-19 जो है ये सारी दुनिया में है और सारी दुनिया की सरकारें जो है वो अपने लोगों को सुविधा दे रही हैं। हेल्थ सर्विसेज हैं, हेल्थ सर्विसेज जो इटली की हैं टॉप पे गिनी गई हैं, थ्रू आउट वर्ल्ड गिनी गई हैं। हमारे एक मंदभागी बात यह है, हमारी सरकार ने कोविड-19 के जो अपने देशवासी हैं उनको रिलीफ तो क्या देना है, उनसे कोविड-19 के जो टेस्ट हो रहे हैं उसमें भी गड़बड़ी और धांधली सामने आ रही है। जो हमारे जो भाईजान हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के, वो दिखा रहे हैं सारा कैसे कैसे हो रहा है। और इसमें एक सबसे बड़ी मंदभागी घटना और चल रही है, इसमें जो GST लिया जा रहा है इन लोगों से, GST के जो हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में जाता है और स्टेट गवर्नमेंट में जाता है। ये दूरी मार जो है टैक्स की, ये लोगों को पड़ रही है। ये दूसरा टैक्स क्यों है, डबल टैक्स क्यों है, ये मेरा सवाल है। सरकार क्या अपना टैक्स नहीं छोड़ सकती इस समय में? अगर ये देखा जाए तो सरकार ने टैक्स से ही आम लोगों को दबाना है, वही लोगों को दबाया जा रहा है जो लोग ईमानदारी से टैक्स पे करते हैं, किसी और को नहीं दबाया जा रहा। मेरी सरकार से ये निवेदन है, हरियाणा सरकार से भी, पंजाब सरकार से भी, चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन से भी और केंद्र सरकार से भी इसके ऊपर गौर फरमाएं। जो कोविड-19 पॉजिटिव मरीज़ हैं कम से कम उनसे तो GST ना वसूला जाए। अगर वो वसूलते हैं तो ये लोगों के ऊपर एक और बड़ा भारी बर्डन होगा। इस हिसाब से लोगों को जो दो वक्त की रोटी मिलती है उससे भी जो है बाय बाय होने का अंदेशा है।
ये थे मेरे साथ पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट जगमोहन भट्टी। इन्होंने आरोप लगाया है कि केंद्र सरकार, हरियाणा, पंजाब और चंडीगढ़ प्रशासन कोविड-19 मरीजों से GST वसूल रही है। इसके साथ साथ इन्होंने मांग की है कि कोविड-19 के मरीजों से GST ना वसूला जाए। Anil Kumar, total news, Chandigarh.